हेलो गाइस, कैसे आप सब। लास्ट क्लास में हमने आपको अरिहंत सैंपल पेपर में बताया था कौन से क्वेश्चन आपको अपने Term 2 एग्जाम के लिए प्रिपेयर करने हैं, कौन से क्वेश्चन आपको नहीं करने। इसी तरीके से गाइस, जैसा कि आपको मालूम है, अमित सर ने आप लोगों की प्रैक्टिस के लिए ही सैंपल पेपर रिलीज करे हैं। 5 सोल्व हैं और 5 अनसोल्व हैं। तो इनकी बुक में जो 5 सोल्व पेपर हैं उनमें से मैं आपको बताऊंगा कौन कौन से क्वेश्चन आपको डिलीट करने हैं। उन डिलीटेड क्वेश्चंस को आप लोग प्रिपेयर मत करना, इररिलेवेंट क्वेश्चन है, एग्जाम में कभी भी नहीं आएंगे। एंड अमित सर, सबसे पहले तो congratulations and very very thank you, आपने स्टूडेंट्स के लिए Term 2 एग्जाम के लिए सैंपल पेपर रिलीज किया। सैंपल पेपर सर वाकई में ही बहुत बढ़िया है, बहुत बढ़िया आपने क्वेश्चन सिलेक्ट करे हैं। इनमें से कुछ क्वेश्चंस ऐसे हैं जो स्टूडेंट अगर प्रिपेयर नहीं करेगा तो कोई इशू नहीं है, तो मैं वही आज की वीडियो में बताने वाला हूं, ठीक है, प्लीज बुरा मत मानिएगा। आइए गाइस, अब जल्दी से वीडियो को स्टार्ट करते हैं और आपको बता देते हैं कौन से क्वेश्चंस आपको नहीं करने। सो देखिए guys, this is the first sample paper, right. And सबसे पहले नीचे आइए, नीचे आइए, नीचे आइए। एंड इसमें आप ये देख रहे हैं ना guys, question number 1, this is very very important question, ठीक है, this is very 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 important question, okay. And इसके बाद आप यहाँ पे देख रहे हैं क्वेश्चन नंबर 2। तो क्वेश्चन नंबर 2 में आपको बताना है point estimation of population proportion. Population proportion आपके एग्जाम में बिल्कुल भी नहीं आएगा, इस क्वेश्चन को करने की जरूरत नहीं है। फिर भी अगर आप लोग करेंगे तो इसके अंदर आपको ना प्रोबेबिलिटी बतानी है, ठीक है। किसका प्रोबेबिलिटी बताना है? मोंटेक्स पेन का प्रोबेबिलिटी बताना है। तो यहाँ पे देख पा रहे हैं 17 मोंटेक्स पेन है, टोटल 50 पेन है, तो आंसर बन गया सत्रह बाय पचास। वेरी वेरी सिंपल गाइस, बिल्कुल सिंपल। इसके बाद थर्ड क्वेश्चन एकदम बढ़िया क्वेश्चन है, एलपीपी का क्वेश्चन है, ठीक है। इसके बाद में थोड़ा आगे बढ़ेंगे, सब क्वेश्चन आपको यहाँ पे करने हैं। आप यहाँ पे देख पा रहे हैं क्वेश्चन नंबर 8। तो क्वेश्चन नंबर 8 ना प्रॉपर्टीज ऑफ इंटीग्रल का है और आपके एग्जाम में प्रॉपर्टीज ऑफ इंटीग्रल के क्वेश्चन नहीं आएंगे, 100% नहीं आएंगे। तो हम इस वाले क्वेश्चन को क्रॉस कर देंगे, ये वाला क्वेश्चन आपको करने की जरूरत नहीं है। फिर भी अगर आप इसको करना चाहते हैं तो आप इसमें प्रॉपर्टी यूज कर लेना, 0 से लेकर ए, ठीक है, 0 से लेकर ए एफ एक्स डी एक्स अगर होता है तो इसकी वैल्यू रहती है 0 से लेकर ए फंक्शन ए माइनस में एक्स डी एक्स, ठीक है। ये वाला प्रॉपर्टी आप इसके अंदर अप्लाई करना और क्वेश्चन को सोल्व कर लेना। सिमिलर वे में आप इसमें जो चॉइस वाला क्वेश्चन देख रहे हैं, ये वाला, ये भी आपको नहीं करना है, ये भी डिलीटेड क्वेश्चन है। फिर भी स्टिल अगर आप इसको करना चाहते हैं तो इसमें x की पावर 4 को t ले लेना, ठीक है, x की पावर 4 को t ले लेना, क्वेश्चन इजीली सोल्व हो जाएगा, ओके। एंड इसके बाद बाकी सब करेंगे। ये जो क्वेश्चन नंबर 10 आप देख पा रहे हैं, ठीक है, इसमें क्या है, write any 3 difference between parameter and statistic. This is the theory question और AppliedMaths में थ्योरी क्वेश्चन बिल्कुल भी नहीं आएगा तो इसको कट कर देंगे, ठीक है। ओके जी, समझ पा रहे हो गाइस मेरी बात को या नहीं समझ पा रहे?
वेरी वेरी गुड। बाकी ये पूरा कंप्लीट सैंपल पेपर करेंगे, कुछ भी डिलीट नहीं करेंगे, ठीक है। इसके बाद सैंपल पेपर टू पे हम आ गए हैं। सैंपल पेपर टू में आप यहाँ पे देख पा रहे हैं ये जो थर्ड नंबर का क्वेश्चन है, वैसे तो इजी है बट हमारे एग्जाम में नहीं आएगा, तो थर्ड नंबर क्वेश्चन पे आप क्रॉस कर सकते हैं। फिर भी अगर आप करना चाहते हैं तो इसके अंदर आपको ई लॉग को कैंसिल करना पड़ेगा, बाकी इजीली ये सोल्व हो जाएगा, ठीक है। तो अगर आपका मन हो तो करिएगा, नहीं मन हो तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। इसी तरह यहाँ पे ये देखो जो ये वाला क्वेश्चन है, एक कंपनी ने डिविडेंड डिक्लेयर करा है 14%, तो आपको मार्केट वैल्यू बताना है। ये वाला क्वेश्चन नहीं करना, ठीक है, ये वाला क्वेश्चन आप बिल्कुल भी नहीं करेंगे। इसके बाद में गाइस अगर हम देखें, अगर इसके बाद में थोड़ा आगे बढ़ें, ये पूरा सॉल्व करना है, कुछ भी डिलीट नहीं करना, ठीक है, सब कुछ करेंगे इसके आगे तो वेरी वेरी इजी है। बस गाइस ये वाला सैंपल पेपर पूरा हो गया है, कंप्लीट सॉल्व करेंगे बाकी। इसके बाद में सैंपल पेपर थ्री है, ठीक है ना, this is the sample paper three. और सैंपल पेपर थ्री में आप ये वाला क्वेश्चन देख रहे हो यहाँ पे, ये वाला जो है, ठीक है, ये जो और वाला पार्ट है इसको नहीं करेंगे, इसको डिलीट कर देंगे, ठीक है, बाकी सब कुछ करना है। इसके बाद में लिखा हुआ है ये find the rate of dividend declare, ये भी नहीं करेंगे, इसको भी क्रॉस कर देंगे, ठीक है। इसी तरह ये वाला what is the dividend of buy, ये वाला भी नहीं करेंगे, ठीक है। डिविडेंड वाले क्वेश्चन हमारे एग्जाम में नहीं आने हैं, ओके, इसको नहीं करना है। सिमिलर वे में गाइज आप यहाँ पे सेक्शन बी का फर्स्ट क्वेश्चन देख रहे हैं, सेवन नंबर ये वाला, ठीक है, इस क्वेश्चन को भी बिल्कुल भी मत करिएगा, ठीक है, ये वाला क्वेश्चन आपके एग्जाम में हंड्रेड हंड्रेड परसेंट नहीं आएगा, ठीक है। Very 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 important guys, ये जो क्वेश्चन नंबर नाइन आप देख रहे हैं, this is the question number nine, ये वाला क्वेश्चन आप देख रहे हो यहाँ पे सैंपल वैल्यू जो है वो थ्री हंड्रेड है। थ्री हंड्रेड सैंपल वैल्यू का मतलब है ये लार्ज सैंपल टेस्ट है, ठीक है। ये कौन सा टेस्ट है, लार्ज सैंपल टेस्ट है, और लार्ज सैंपल टेस्ट हमारे एग्जाम में नहीं आएगा, ये सिलेबस में ही नहीं है। लार्ज सैंपल टेस्ट हमारे सिलेबस में नहीं है, तो ये वाला क्वेश्चन बिल्कुल भी नहीं आएगा, इसको आप क्रॉस कर दो, ठीक है। बाकी प्रैक्टिस करना चाहते हो तो आप कर सकते हो, बट आएगा नहीं सौ प्रतिशत। इसके बाद गाइज आप देख पा रहे हैं ये जो क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, ठीक है, क्वेश्चन नंबर थर्टीन पे what dividend will Asha get, तो ये नहीं करना है, ठीक है। डिविडेंड वाले क्वेश्चन, शेयर वाले क्वेश्चन नहीं करने हैं, इसको क्रॉस कर दो, ओके जी। इसके बाद में फोर्टीन क्वेश्चन तो very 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 important question है, हंड्रेड परसेंट करेंगे। और इसके बाद ये सैंपल पेपर कंप्लीट हो गया, ठीक है जी। इसके बाद देख पा रहे हैं सैंपल पेपर फोर, तो फोर सैंपल पेपर में जो ये वाला क्वेश्चन है, ठीक है, वैसे है तो इजी बट इसको नहीं करना है, प्रिपेयर नहीं करना है। लास्ट टाइम पे अगर आप सैंपल पेपर सॉल्व करेंगे तो ये क्वेश्चन आपको प्रिपेयर नहीं करना है। इसी तरह गाइस ये जो क्वेश्चन नंबर टू का फर्स्ट वाला पोर्शन है, ये वाला जो है, ठीक है, जो स्टॉक वाला क्वेश्चन है, इसको मत करो यार, ये स्टॉक शेयर डिविडेंड नहीं करने हैं, ठीक है, एग्जाम में नहीं आएंगे ये, ध्यान रखिएगा मेरी बातों को, ओके। इसी तरह देखो यहाँ पे क्वेश्चन नंबर सिक्स में डिविडेंड का क्वेश्चन आ गया, फाइंड द डिविडेंड अर्न, तो ये नहीं आएगा, ठीक है, डिविडेंड वाले क्वेश्चन नहीं करने हैं।
इसी तरह यहाँ पे आप ये क्वेश्चन नंबर सेवन देख रहे हो, है ना, this is the question number seven, ये भी नहीं करना है आपको, ठीक है। वैसे इजी क्वेश्चन है, इसके अंदर आप अगर x power to को t ले लोगे तो सब्सटीट्यूशन मेथड से ये सोल्व हो जाएगा, ठीक है। प्रैक्टिस करनी है तो फटाफट कर लेना, अगर आप इसको सोल्व करने में इनकैपेबल हो दिक्कत मत लेना, ये वाला क्वेश्चन एग्जाम में नहीं आने वाला। सिमिलर वे में गाइस ये जो क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है इसमें क्या लिखा है देखो, find the rate percentage of dividend. तो डिविडेंड वाले क्वेश्चन यार नहीं करने हैं, ठीक है, ट्वेल्व क्वेश्चन नहीं करेंगे। ओके जी, ट्वेल्व क्वेश्चन बिल्कुल भी सौ प्रतिशत नहीं करेंगे। इसके बाद हम देख रहे हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व और थर्टीन फोर्टीन कंप्लीट हो गया, सैंपल पेपर कंप्लीट हो गया, बाकी पूरा करेंगे। और इसके बाद ये लास्ट सैंपल पेपर है फिफ्थ वाला, ठीक है। तो फिफ्थ वाले सैंपल पेपर में फर्स्ट क्वेश्चन तो बहुत ही आसान क्वेश्चन है, थ्री ईयर का moving average, very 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 simple question, ठीक है। सेकंड क्वेश्चन भी वेरी वेरी सिंपल है, बिल्कुल इजी क्वेश्चन है, बिल्कुल easy question. And fourth question भी वेरी वेरी सिंपल है, बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है, ठीक है, बहुत ही जेन्युइन क्वेश्चन है, ठीक है जी। इसके बाद आप यहाँ पे ये क्वेश्चन नंबर फाइव देख रहे हो, इसको मत करना, ठीक है, इसको डिलीट कर दो, ठीक है, इसको डिलीट कर दो, क्योंकि सबसे पहले तो ये जेड टेबल का क्वेश्चन है, जेड टेबल के साथ में सैंपल पॉपुलेशन प्रोपोर्शन दिया हुआ है, तो बिल्कुल नहीं करना है, इसको नहीं करने का, ठीक है, ओके। लो जी गाइस, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन पर आ गए हैं, बाकी ये पूरा कंप्लीट सैंपल पेपर करना है। तो गाइस जो क्वेश्चन मैंने आपको बताए हैं उन क्वेश्चन को बिल्कुल भी प्रिपेयर करने की जरूरत नहीं है। सर ने अपनी तरफ से इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कलेक्शन करके आपको सैंपल पेपर में दिए हैं, बट कुछ क्वेश्चन ऐसे हैं जो सिलेबस में नहीं है, जो हमारे एग्जाम में नहीं आएंगे, वो मैंने आपको बता दिए हैं। एंड सर अगर आप तक हमारा ये वीडियो पहुंचा है तो आप प्लीज़ बुरा मत मानना, आपने बहुत बढ़िया काम करा है सैंपल पेपर रिलीज करके। एंड ट्रस्ट मी सर, मैंने जो ये पीडीएफ बनाया है ये पीडीएफ कहीं पर भी किसी को भी शेयर नहीं होगा, मेरी तरफ से कहीं पर भी शेयरिंग नहीं की जाएगी, ये सिर्फ मेरे पास ही रहेगा। एंड आप प्लीज़ बुरा मत मानिएगा, आपने सैंपल पेपर बना करके बहुत बढ़िया काम करा है। इसमें कुछ क्वेश्चंस ऐसे हैं जो स्टूडेंट अगर प्रिपेयर ना करे तो भी काम चल सकता है, तो मैंने बस वही काम करा है, उनको बताया है कि कौन से क्वेश्चन उनको प्रिपेयर नहीं करने। सो गाइस आज के लिए इतना ही, मुलाकात करेंगे नए वीडियो में। Till then bye bye, good night everyone, bye bye.